हेलो एवरीवन, नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Alok Bajpai, आप सभी का स्वागत करता हूं Unacademy के official YouTube channel PSC Sankalp पर। तो PSC Sankalp के जितने भी हमारे व्यूअर हैं सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। और आप लोगों के लिए एक बहुत बेहतरीन एक शॉर्ट न्यूज़ के माध्यम से हम एक ऐसी न्यूज़ लेकर के आते हैं जिससे आपके क्वेश्चन निश्चित रूप से एग्जाम में फंसने वाले हैं, चाहे वो यूपीपीसीएस का एग्जाम होने वाला है या यूपीपीएससी से रिलेटेड कोई भी एग्जाम होने वाला है या आप कोई अन्य एग्जाम दे रहे हैं तो वहां पर भी ऐसे क्वेश्चंस आपको यहाँ से मिलने वाले हैं। तो सबसे पहले सामने आप लोग देख सकते हैं ये है road and transport minister, highways minister, जिनको हम लोग कह सकते हैं ना कि राष्ट्रीय राजमार्ग मंत्री कह सकते हैं, वो है भाई Nitin Gadkari साहब। Nitin Gadkari साहब अभी बड़े चर्चा में रहे और चर्चा में इसलिए रहे कि, कि आत्मनिर्भर भारत बनाने के लिए इन्होंने एक नई पहल की। बड़े इन्वेंशन, ये बड़े क्रिएटिव आइडियाज लेकर के आते हैं, बहुत क्रिएटिव काम भी करते हैं। तो उसी काम को इन्होंने अंजाम दिया और आत्मनिर्भर भारत बनाने के लिए एक विकल्प तैयार किया। और विकल्प इन्होंने तैयार किया कि स्टील का विकल्प, सही विकल्प क्या होना चाहिए, जितनी मजबूत स्टील हो सकती है क्या उतना मजबूत जो इन्होंने नया कह सकते हैं एक कारगर काम किया है, वो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं वो कारगर काम क्या है। एक बांस का 200 मीटर एक क्रैश बैरियर या कह सकते हो एक पुल टाइप का Maharashtra में इनके द्वारा तैयार करवाया गया। और ये कह सकते हैं कि भारत का एक पहला बैम्बो, देखिए world's first Bahubali bamboo barrier on highway in Maharashtra. Highway पर 200 मीटर का एक बैम्बो बैरियर तैयार किया गया है, एक क्रैश बैरियर है, याद रखना है। और इसका नाम Bahu-Balli या बाहुबली रखा गया। तो हम लोग कह सकते हैं गडकरी का बाहुबली क्या है, तो गडकरी का जो बाहुबली है वो है आपका ये, यानी कि 200 मीटर एक क्रैश बैरियर जो कि बैम्बो का है। और इसकी जांच पड़ताल करने के बाद, इसकी मजबूती चेक करने के बाद इसको अभी वहां पर 200 मीटर हाईवे पर Maharashtra में लगाया गया है। और ये पूरी तरीके से जब सक्सेसफुल हो जाएगा तो इसको स्टील के विकल्प के रूप में माना जा सकता है, स्टील के विकल्प के रूप में माना जा सकता है। तो कह सकते हैं कि स्टील से जो भी बैरियर्स बनते थे, जो भी पुल बनते थे, उनको एक चुनौती दे दी अब बैम्बू के इस बैरियर, क्रैश बैरियर ने। ठीक है, अब इससे क्या-क्या चीजें डेवलप्ड हो सकती हैं, क्या-क्या फायदा हो सकता है, इसके बारे में हम लोग जान लेते हैं। सबसे पहले इसके बारे में थोड़ा सा जान लीजिएगा।
यह Maharashtra में वाणी वरोरा राजमार्ग पर 200 मीटर तक बांस की बैरिकेटिंग लगाई गई है। दुनिया में पहली बार हाईवे पर, याद रखिएगा, दुनिया में पहली बार हाईवे पर बांस का यह बैरियर एक उल्लेखनीय उपलब्धि है। अभी तक ये बांस का बैरियर, बांस का पुल ये किसी कंट्री ने ऐसा नहीं किया है स्पेसिफिक। इसका नाम बाहुबली रखा गया है। बेसिकली इसको बाहुबली के नाम से या बाहुबली के नाम से भी जाना जाता है, याद रखिएगा। दूसरी बात, इसकी जो परीक्षण किया गया वो केंद्रीय भवन अनुसंधान संस्थान रुड़की में अग्नि परीक्षण किया गया और बाकायदा परीक्षण के बाद में इसको बैम्बू इंसुलेशन को प्रथम श्रेणी का प्रमाणीकरण भी प्राप्त हुआ। उसके बाद में वहां पर लगाया गया। अगर ये उपलब्धि, ये प्रयोग पूरी तरीके से अच्छे से कारगर हो जाएगा तो स्टील के बहुत जबरदस्त विकल्प के रूप में आएगा। सारी की सारी चीजें फिर बैम्बो से ही बनेंगी। ये बांस बैरियर 50 से 70 प्रतिशत रिसाइकिल करने योग्य है। अब यहां पर मैं थोड़ा सा डिफरेंस बता दूं। जो स्टील का बैरियर है, स्टील के जो पुल हैं वो आपके केवल और केवल 30 से 50 परसेंट तक ही रिसाइकिल किए जा सकते हैं। जो स्टील के बैरियर्स हैं, स्टील के पुल हैं, वो 30 से 50 प्रतिशत तक ही रिसाइकिल किए जा सकते हैं। लेकिन ये जो बैम्बो है ये आपका 50 से 70 प्रतिशत तक रिसाइकिल किया जा सकता है। ये एक बहुत बड़ी बात है, ठीक है, याद रहेगा। दूसरा क्या फायदा है इससे, जो पूर्वी क्षेत्र में जो बैम्बू का बहुत जबरदस्त कारोबार है, बैम्बू की जो खेती है, उस बैम्बू की खेती को बहुत बढ़ावा मिल रहा है, बांस उद्योग को बढ़ावा मिल रहा है। भारत के लिए एक उल्लेखनीय उपलब्धि मानी जाएगी इसको। यह बांस की बाड़ लोहे की बाड़ का एक आदर्श विकल्प है। देखिए, मैंने जो स्टील लोहे की बात की है ना, स्टील की मैंने खासकर बात की, तो इसको यह माना जा रहा है चूंकि अब जो भी ब्रिज बन रहे हैं, जो भी बैरियर्स बन रहे हैं, वो सारे के सारे लगभग स्टील का ज्यादा प्रयोग वहां पर किया जा रहा है। इससे पर्यावरण प्रभावित नहीं होगा। अगर कोई स्टील का या लोहे का कुछ ऐसा काम होता है तो वहां पर पर्यावरण भी बहुत प्रभावित होता है, इससे कोई भी पर्यावरण प्रभावित नहीं होगा। इसके अलावा यह ग्रामीण और कृषि उद्योग के लिए भी उपयुक्त, यानी कि इसीलिए आत्मनिर्भर भारत में ये एक बहुत जबरदस्त कदम बताया जा रहा है। भाई स्टील आएगा, लोहा आएगा, कहीं से आएगा, बहुत अधिक दामों पर आएगा, उसकी रिसाइकलिंग भी कम है। बैम्बो अपने यहाँ उद्योग को बढ़ावा दिया जा रहा है। भाई बैम्बो का कोई बहुत ज्यादा तो यूज होता नहीं है, कह सकते हैं कि तो अगर यहाँ पर यूज होगा तो इंडस्ट्रीज डेवलप होंगी, इंडस्ट्रीज डेवलप होंगी तो हो सकता है कि भारत को देख करके अन्य सारे देश भी ये सीख लें, वो भी यहाँ पर, तो एक्सपोर्ट इंपोर्ट को भी बढ़ावा वहां पर मिल सकता है। तो ऐसी सारी की सारी गतिविधियां यहाँ पर मिल सकती हैं। तो ये एक बहुत जबरदस्त न्यूज हमने आपके साथ शेयर की। तो जो भी विद्यार्थी अब मेरे साथ जुड़े हुए हैं, एक बात समझ लीजिएगा, सवाल पूछा जा सकता है कि ये बैम्बू का जो ये क्रैश बैरियर है ये कहां पर बना है, तो Maharashtra में, याद रखना हाईवे पर। कितने मीटर है, 200 मीटर है। इसका नाम क्या रखा गया है, Bahu-Balli या बाहुबली नाम रखा गया है। किसने इसका अनाउंस किया था, ये ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर कौन है, Nitin Gadkari साहब ने इसका अनाउंसमेंट किया। उन्होंने सीधे सीधे कहा कि भाई ये जो है स्टील के एक विकल्प के रूप में तैयार किया गया है और इसकी पूरी जांच पड़ताल करने के बाद में, मजबूती देखने के बाद में, रुड़की अनुसंधान संस्थान के द्वारा अप्रूवल के बाद में वहां पर लगाया गया है। और इसमें और कई दिन तक देखे जाने के बाद में भारत में अन्य भी क्षेत्रों में इस तरीके के बैरियर्स डेवलप किए जाएंगे, ये उनके द्वारा प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा गया था। तो इन सारी चीजों के साथ आप सभी लोग मेरे साथ ऐसी ही बहुत जबरदस्त जानकारी के साथ अकॉर्डिंग टू द सिलेबस के साथ में हमारे प्लस कोर्सेज से जरूर जुड़िए। जो भी लोग Unacademy पर प्लस कोर्स नहीं लिए हैं वो सभी लोग मेरा रेफरल कोड यूज करें ABSIR10, और आप सभी लोगों को यहाँ पर 40% डिस्काउंट जरूर मिल रहा है भाई, ठीक है। जो भी लोग जुड़ रहे हैं तो देखिए हमारा रेफरल कोड लगाइए ABSIR10 और फटाफट जल्दी से Subscription आप लोग प्राप्त कर लीजिए, ठीक है भाई। जितने भी लोग हमारे साथ में यहाँ पर जुड़े हुए हैं सभी लोग। ये अचूक UPPSC प्रीलिम्स 2023 के लिए भी बैच आपका स्टार्ट हुआ है, क्योंकि 14 मई को आप सभी विद्यार्थियों का एग्जाम है, तो 14 मई के एग्जाम को देखते हुए आप सभी के सभी विद्यार्थी बेहतर तरीके से बढ़िया से आप लोग यहाँ पर पढ़ सकते हैं और बेहतर तरीके से आप लोग यहाँ पर तैयारी कर सकते हैं। सीसेट से जो बच्चे बच्चे डर रहे हैं, सीसेट को बड़ा कह रहे हैं कि यार कैसे हो पाएगा, तो उनके लिए भी एक सीसेट का भी अलग यहाँ पर बैच है पेपर टू के लिए। तो यहाँ पर भी आप लोग सीसेट के लिए भी ABSIR10 कोड लगा करके यहाँ पर भी इनरोलमेंट कर सकते हैं। तो जो भी लोगों ने अभी तक Unacademy पर प्लस कोर्स नहीं किया है, नहीं लिया है, नहीं ज्वाइन किया है, use code ABSIR10 and get 40% off. तो बिल्कुल हमारे साथ इसी तरीके से जुड़े रहिए, हम आपके साथ नित नवीन इंफॉर्मेशन लाते रहेंगे, एग्जाम योग्य इंफॉर्मेशन लाते रहेंगे, एनालिसिस के साथ लाते रहेंगे। थैंक यू एवरीवन, जय हिंद। सेशन को अधिक से अधिक शेयर जरूर कीजिएगा, लाइक जरूर कीजिएगा। Thank you.